अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही इजी और आसान रेसिपी शेयर करने वाली हूँ स्नैक्स की, जो बहुत ही जल्दी बन जाती है और ये स्नैक्स आप दिवाली पे भी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ली हूँ दो आलू और इसे अच्छे से हमें छील लेना है पीलर से। तो यहाँ पे मैंने पूरा सारा छील ली हूँ क्योंकि जितना भी इसका छिलका है वो मैं निकाल ली हूँ। आपकी चॉइस है, आप इसे रख के बनाएँगे तो टेस्ट अच्छा आता है छिलके से। तो मैं फ़िलहाल के लिए छिलका निकाल रही हूँ और ये स्नैक्स के ऊपर ना बहुत सारे कमेंट थे कि हमें जब french fries बनाते हैं तो एकदम सॉगी हो जाते हैं, नरम पड़ जाते हैं। तो मैं आज आप लोगों के लिए पूरी डिटेल में रेसिपी बताने वाली हूँ, क्योंकि इस तरह से आप बना लेंगे ना तो आप आपके भी जो french fries है, आप french fries बनाओ या चिप्स बनाओ, जल्दी सॉगी नहीं होंगे। तो यहाँ पे मैंने आलू छील लिया है और दूसरा वाला भी आलू हमें इसी तरह से छील लेना है। तो आलू ना एकदम नए वाले होने होने चाहिए, एकदम नए वाले जो आलू आते हैं ना वो वाले। पुराने आलू, मीठे आलू नहीं लेना है, नहीं तो हमारा जो स्नैक्स है वो ख़राब हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगी, जितने भी मैंने छिलके छिले थे वो भी मैं रखूँगी, क्योंकि उसके भी बहुत ही टेस्टी सा स्नैक्स बन सकता है, इसे वेस्ट नहीं करेंगे। आप नहीं खाते हैं तो आप फेंक वगैरह सक सकते हैं। मैंने यहाँ पे दोनों आलू को छील लिया है और जितने भी छिलके बचे थे इसे हम निकाल के एक साइड में रख लेंगे, क्योंकि ये छिलके की स्नैक्स ना मेरे बेटे को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैंने यहाँ पे लिया है चिप्स बनाने वाला। चिप्स बनाने वाले से मैं पतले पतले स्लाइस में चिप्स बना लूँगी, क्योंकि आपके घर में नहीं है या आप इससे बनाने से डरते हैं तो आप इसी इसी इसमें चाकू से भी पतले पतले शेप में चिप्स बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे सारे चिप्स बना लिए, बना के इसे सीधा पानी में डाल लेंगे। पानी में डालने से क्या होगा, आलू काले नहीं पड़ेंगे। तो यहाँ पे मैंने पानी में डाल लिया और पानी से निकाल के एक एक करके एक साइज़ के चिप्स हमें यहाँ पे निकाल के रख लेने हैं। और आप लोगों को ध्यान रखना है, चिप्स एक साइज़ के होने चाहिए और मोटे नहीं ज़्यादा और ज़्यादा पतले भी नहीं। तो एक ही मीडियम साइज़ के रखनी है हमें यहाँ चिप्स बनाने के लिए, तभी जाके अच्छे french fries बनेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे आलू को रख लिया था और इसी तरह से हमें पतला पतला स्लाइस करके इसे काट लेना है। ज़्यादा मोटे मोटे नहीं, पतले पतले स्लाइस में काटना है। आप इसका सेव का शेप देना चाहते हैं तो एकदम पतले भी काट सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा सा मोटे मोटे रखूँगी क्योंकि पकने के बाद और ये कड़क हो जाएंगे, नरम हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, इस इसी तरीके से पतले पतले काट लिए। और आपके घर में गेस्ट वगैरह आ रहे हैं, बच्चों की पार्टी है, तो आप इस तरह से एक साइज़ के काट सकते हैं। नहीं तो आप जैसे घर में खा रहे हैं, जैसे मन करे वैसे इसके बना के खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। एक बहुत ही ईजी और अच्छा स्नैक्स है आपके घर में, जब बाहर से लाने से अच्छा आप इसको घर पे बना सकते हैं। तो आप लोगों को मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप लोग ना वीडियो पूरा देख के जाया करें, क्योंकि ना वीडियो आप लोग पूरा नहीं देखते हैं तो मुझे वीडियो बनाने का मन नहीं करता है। तो आप मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर भी कर लें।
तो यहाँ पे मैंने क्या है चिप्स, जितने भी चिप्स हमारे बने थे, दो आलू के ढेर सारे बने हुए थे, तो मैंने यहाँ पे सारे काट लिए। काट के ना अभी क्या करेंगे हम, एक बॉल में पानी लेंगे और पानी में सारे जितने भी हमें बारीक बारीक french fries काटे थे वो डाल लेंगे और इसे ना हमें अच्छे से दो चार पानी से धो लेना है। जिसका मो जो एक मॉइस्चराइज होता है, इसका जो आलू ना बहुत ज़्यादा पानी छोड़ता है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, जितना भी इसका वो आलू का वाइट वाइट होगा, आप जैसे काटते जाएंगे वैसे वाइट निकलेगा ही। तो मैं यहाँ पे ना इसे क्या करूँगी, दो चार पानी से इसे अच्छे से धो लूँगी। जैसे जैसे धोते जाएंगे वैसे वैसे इसमें जो वाइट वाइट है वो निकलते जाएगा। तो हमें क्या करना है, लास्ट जितना भी हो सके धो के लास्ट में वाइट पानी निकलेगा ना, एकदम ज़्यादा वाइट वाइट लगेगा पानी, उस वो वाले पानी में हमें इसे लास्ट रख लेना है, ज़्यादा धोएंगे भी नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह के से होना चाहिए पानी हमारा उजला उजला। तो मैं यहाँ पे बॉयल में रख के इसको रख लूँगी साइड में और एक कपड़ा लेंगे कप कॉटन का, उसमें सारे जो हमारे french fries थे हमें बनाए हुए थे वो हम इसमें डाल लेंगे। तो यहाँ पे मैं सारे डाल लूँगी और डाल के इसको अच्छे से सूखा करके पोंछ लूँगी, एकदम कच्चे नहीं होने चाहिए जो आलू है हमारे, एकदम सूख के करके हमें पोंछ लेंगी कि जितना भी हमारा पानी है इसमें आलू में वो निकलता निकलेगा। कि जैसे आप पानी पोंछते जाएंगे ना वैसे वैसे आलू ना पानी छोड़ता ही है, बाहर रखो या कैसे भी रखो। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगी, इसको अच्छे से सूखा सूखा करके पोंछ लूँगी, जितना भी पानी है वो चला जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने आलू सारे पोंछ लिए हैं। तो पोंछने के बाद अभी क्या करूँगी, देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारे french fries बन के तैयार है, वो भी बिना साँचे बिना इसके एकदम चाकू से बहुत ही पतले पतले बारीक बारीक निकले थे। तो अभी क्या करेंगे, हम इसे फ्राई करने के लिए तेल गरम कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ले लिया है, इसमें ढेर सारा तेल डाल लेंगे। हमें यहाँ पे इसे फ्राई करने के लिए ना तेल ज़्यादा है तो लेना है, क्योंकि ना ज़्यादा तेल में फ्राई करेंगे तो एकदम कड़क होंगे। और बहुत सारे के लोगों के कमेंट थे शॉर्ट वीडियो में इसके कि हमारे जो french fries हम बनाते हैं तो वो एकदम नरम पड़ जाते हैं। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे ना ज़्यादा तेल डाल के फ्राई करना है। ज़्यादा तेल में फ्राई करेंगे तो ये नरम नहीं होंगे और इसे हमें कॉर्नफ्लावर वगैरह कुछ भी नहीं लगाएंगे, सिंपल से फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे तेल बहुत ही अच्छे से गरम गरम हो गया था, तो हमें सारे मैंने जितने भी french fries थे वो हमें डाल लिए। और ये french fries एक दूसरे से चिपकेंगे भी नहीं, और जब आप कॉर्नफ्लावर लगा के इसे फ्राई करते हैं तो एक दूसरे से चिपकते हैं, निकालने में प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं होगा, एकदम आराम से ये फ्राई हो जाएंगे। तो मैंने यहाँ पे ना तेल में से अच्छे मिक्स कर लिया है, तो आप देख सकते हैं। और एकदम जब इसे फ्राई कर रहे हैं तो गैस की फ्लेम हाई होनी चाहिए, गरम गरम तेल होना चाहिए। बाद में आप थोड़े से एकदम इसकी कड़क परत चढ़ते जाइए ना, तब आप इसे लो फ्लेम करके पका भी सकते हैं। और वैसे तो ज़रूरत नहीं है इसे लो फ्लेम कर पकाने की, हाई फ्लेम में इसको आप बना लेंगे ना तो एकदम क्रिस्पी करारे हमारे french fries बन के तैयार हो जाएंगे। इसी तरीके से आप बड़े-बड़े french fries काट के भी फ्राई कर सकते हैं, वो भी जल्दी नरम नहीं होंगे। मैं इसे दो दिन तक रख के खाई हूँ, ये इतने ज़्यादा कड़क थे।
तो यहाँ पे मैंने क्या किया, देख सकते हैं एकदम नरम हो गए और आलू अच्छे से पक गए हैं। अब ये थोड़ा सा हल्का हल्का ऊपर से इसकी कड़क परक जम रही थी, मतलब कि ऊपर एक कड़कपन आता है वो आने लगा था, तो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऐसे ही करके ना थोड़ी देर इसके टाइम लगा इसके फ्राई करने के बाद, और बड़े टाइम के बाद हमारे french fries बन के तैयार है। तो थोड़ा सा टाइम लगता है फ्राई होने में, क्योंकि इसके कड़क होने में थोड़ा सा तो टाइम लगेगा ही। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे ढेर सारे दो आलू में french fries बन के तैयार है। और अभी हमें क्या करेंगे, इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैं निकाल लूँगी, इसका तेल जितना भी ये है वो मैं झटक के निकाल लूँगी। और इसे आप जब निकालें एकदम डायरेक्ट प्लेट में नहीं निकालना है, आप इसे एक पेपर पे वगैरह निकाल के आप कपड़े पे कपड़े पे भी निकाल सकते हैं, पेपर वगैरह पे आप कपड़े पे बिछा के निकाल सकते हैं, क्योंकि सारा तेल नीचे लग जाएगा और बहुत लंबे टाइम तक ये कड़क रहेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बैच फ्राई कर लिया है। अभी हमें ना क्या करना है, दूसरा बैच भी भा के फ्राई कर लेंगे। तो अभी ये ख़त्म नहीं हुए french fries, और एक बैच हमें फ्राई करना है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, ये दूसरा वाला भी डाल लिया है तेल में। अभी तो तेल बहुत ज़्यादा गर्म होता है, फर्स्ट बार में थोड़ा सा एकदम भाते ना चिप्स तो थोड़ा सा ठंडा हो जाता है तेल। तो यहाँ पे क्या है, दूसरा वाला है तो एकदम गरम गरम रहता है तेल, तो इसमें फटाफट से हो जाएंगे, इतना ज़्यादा नहीं होगी दिक्कत। तो यहाँ पे हमारे सारे french fries बन के तैयार है। और आप लोगों को मैं इसकी आवाज़ नहीं सुना सकती, एकदम छन छन जैसी आवाज़ आ रही थी, इतने कड़क एक french fries बन के तैयार हुए थे। तो आप देख सकते हैं दो आलू से सिर्फ ढेर सारा हमारा स्नैक्स बन के तैयार है। अभी हमें थोड़ा सा इसमें तड़के लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं तड़के में ली हूँ थोड़े से काजू, आप मूंगफली भी ले सकते हैं, मेरे पास नहीं था तो मैंने यहाँ पे काजू को डाला है। उसके बाद यहाँ थोड़ा सा इसको फ्राई कर लेंगे। मूंगफली हो गया और बादाम हो गए, आप इस तरह के ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। और भी अपने मसाले पसंद के हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो थोड़ा सा काजू फ्राई होने में टाइम लगता है, तो मैं आपको एक ही इसमें सारे फ्राई करके बताऊंगी, मतलब अलग अलग काटो अलग अलग भाव, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, एक इसमें ही आपको फ्राई करके बता देती हूँ। तो यहाँ पे हल्के से काजू फ्राई होने चालू हो गए हैं, हल्के हल्के लाल होने होंगे, तो इसी में हमें सारी चीज़ें फ्राई करनी है। तो यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, थोड़े से किशमिश ली हूँ, किशमिश को भी मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। फ्राई होने के बाद इसमें थोड़ा सा हमें क्या करना है, कड़ी पत्ता डाल लेना है। तो आप एकदम फ्रेश होना चाहिए कड़ी पत्ता, एकदम कड़ी पत्ता डालते हैं ना तो हल्का सा रंगत ही चेंज होते रहती है, किसमें भी डालो। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डाला, एकदम फट फट उछल रहे थे। तो यहाँ पे हमें ध्यान से करना है, तो तेल उछल भी सकता है, लग भी सकता है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, अच्छे कड़ी पत्ते को फ्राई कर लिए। तो मुनक्के देख सकते हैं आप कितने बड़े बड़े हुए, इतने बड़े होते मुझे भी यकीन नहीं था। तो यहाँ पे ना पहले एकदम नरम नरम थे, बाद में एकदम कड़क हो गए जो किशमिश हमारे हैं। तो यहाँ पे मैंने ये भी निकाल के फ्राई करके निकाल ली हूँ। निकाल के ना अब सीधा हम इसमें चिप्स में से डाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना चटपटा सा हमारा जो ये है स्नैक्स है, वो कितना अच्छा लग रहा है खाने में, तो मज़े का बना था। उसके बाद थोड़े से इसमें मसाले जाएंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल लूँगी मैं, और एक चम्मच इसमें जाएगा आमचूर पाउडर। आप खट्टे के लिए चाट मसाला भी डाल सकते हैं। मेरे पास अभी फ़िलहाल के लिए ख़त्म हो गया था तो मैंने इसमें आमचूर पाउडर डाला है। उसके बाद आधा चम्मच इसमें नमक डाल लेंगे। नमक थोड़ा सा कम ही रखेंगे, जब ज़्यादा होगा तो नमक नमक लगेगा। और एक चम्मच मैं इसमें शक्कर का पाउडर डाल लूँगी। शक्कर का पाउडर नहीं है तो आप अक्खी शक्कर भी डाल सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो शक्कर ना वो मोटी मोटी मुँह में आएगी, इसीलिए मैंने यहाँ पे पाउडर डाला है। तो यहाँ पे हमें पूरा सारा जितना भी हमने मसाला मिक्स डाला था इसमें अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे इस तरह से। तो मैं यहाँ पे इसको हाथ से मिक्स नहीं करूँगी। हाथ से मिक्स करने से क्या होगा, ये टूटने लगेंगे। तो हमें इस तरह से एक बॉयल में डाल लेके आप इसे एक परात में डाल के, एक प्लेट में डाल के आप इस तरह से हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर सकते हैं। या तो आप इसे झटक झटक के मिक्स करना, एकदम कड़क बनते हैं तो एक हाथ से मिक्स करने लगेंगे तो टूटने लगेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारा जो हमारा स्नैक्स था उसे मिक्स कर ली हूँ मैं। और आप लोग इस तरह से बना के इसे पंद्रह दिन तक भी स्टोर कर सकते हैं बाहर रख के। तो बहुत ही कड़क रहते हैं, करारे रहते हैं, कुछ भी बास वगैरह भी नहीं आती, एकदम एक हल्की मुग्गी सी बास आती है ना, वो भी नहीं आएगी, एकदम कड़क रहेंगे। और कम पैसे और कम सामान में आपका कितना ज़्यादा टेस्टी सा स्नैक्स घर पे बन के तैयार हो सकता है। आप भी इसे एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें, आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा।
तो चलिए आप लोगों को रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर देना, शेयर कर लेना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना।